नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दीकर इंटरफेशों में और मैं हूँ आनंद कुमार और आज के दीकर इंटरफेशों में हम अनलेसिस करने जा रहें ताकि भारत को남 इनद काम करने वाली एक प्रमुक एजनसी डियाडियो ने 101 ऐसे सैन्य परनाली की पहचान की है जिसका जो design है, जिसका जो development है, जिसका जो manufacturing है वो domestic industries द्वारा किया जाएगा तो आज के दीकर इंटरफेशों में हम इसी topic पे analysis करने वाले हैं तो चलिए आज के दीकर इंटरफेशों की शुरुआत करते हैं आज से कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो में मैंने ब्रेट में analysis किया था कि 101 विदेशी उपकरन पर किस प्रकार से बैन लगाया गया अगर उस वीडियो को आप ब्रेट में देखना चाहते हैं तो उपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं थोड़ा सा analysis कर लेते हैं एक दो लाइन में उस वीडियो में मैंने जो भी बताया था 101 विदेशी उपकरनों को बैन करने का फैसला लिया गया था जो कि 4-5 साल में यह implement होने वाला है और इससे यह भी कहा गया था कि आने वाले 4-5 साल में भारत के जो domestic industries हैं जो कि defense sector से जुड़े हुए हैं उनको लगभग 5 लाग करोड रुपै का contract जो है वो मिल सकता है यानि कि domestic industries जो है defense sector का boost हो सकता है अगर आप सलाना import पर जाओगे defense sector में कि इंडिया कितना import करता है आगे हम थोड़ा से वहाँ पर analysis भी करने वाले हैं तो लगभग 1,10,000 करोड रुपै का जो है import इंडिया हर साल करता है defense equipment से related या फिर जो भी system से उसको import करता है इंडिया और 4-5 सालों में अगर 101 यह जो उपकरन है बैन कर दिया जाता है तो इंडिया को यहाँ पर 5 लाग करोड रुपै के domestic industries को direct फैदा पहुँच सकता है तो अब यहाँ पर DRDO यानि की defense research and development organization की तरब से ऐसा 108 defense system को चुना गया है जिसका manufacturing, design या फिर development वो पूरी तरह से domestic industries द्वारा ही किया जाएगा तो इससे आने वाले समय में defense sector में इंडिया आत्म निर्भर बन सकेगा और यह 108 design किस प्रकार से होंगे, यह armed forces के लिए होंगे, research and development establishment के लिए होंगे और other security agences के लिए भी होंगे, इसमें आप navigation radar को ले सकते हो, tank को ले सकते हो या फिर जो transporters होते हैं उनको ले सकते हो, यह सब का जो development, manufacturing, यह सब के सब domestic industries द्वारा किया जाएगा और DRDO ने 108 defense system की पहचान की है, ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें, defense sector का domestic industries आज कहां पर खड़ा है तो यह सब और सब DRDO के अंतरगत काम करते हैं, और present time पर 1800 से अधीक ऐसे MSS sector है, जो defense sector से जुड़े हुए चाहे hardware हों, चाहे software, इनके निर्मान का कारे करते हैं, इसमें कुछ ordinance factory है, कुछ defense public sector units है, या फिर कुछ large scale industries है यह जितने भी MSS sector हैं, या फिर large scale के industries हैं, वो present time पर defense sector से जुड़े हुए है, और अभी अगर आप present time पर देखोगें, तो इन sectors के द्वारा, जो दूसरे देशों को import किया जाता है, defense sector से जुड़े हुए, जितने भी defense equipments होते हैं, चाहे हो hardware के रूप में हो, चाहे हो software के global export का सिर्फ और सिर्फ 1.4% export होता है, और अगर इन घरेलो industries को हम खुद promote करते हैं, तो आने वाले 74-5 सालों में इस 1.5% को 5% तक पहुँचाया जा सकता है, ऐसा भी मानना है, ठीक है, तो इन बातों को आप ध्यान रखिएगा, तो अब यहाँ पर यह समझने के प्रास कीज यह कि आखिर government का plan है क्या, तो Stockholm International Peace Research Institute इसके बारे में मैंने उस वीडियो में बताया था, जिसमें 101 रक्षा उपकरनों पर जो बैन लगाया गया थो बनाया था, तो उपर आई बटन पर क्लिक करके Stockholm International Peace Research Institute के बारे में आप जान सकते हैं, फिर भी एक लाइन में बता देता हू यह defense sector से जुड़े हुए countries या फिर किसी companies के बारे में report release करती है, उस पर research करती है और इसके report को काफी authentic माना जाता है, तो इस report के अनुसार India is the second largest importer of defense items between 2014 to 2019, यानि कि यह 4 से 5 सालों के बीच में, इंडिया जो है second largest importer रहा है, और first जो largest importer है, वो है आपका सयुक्त अरब अमि तो इस तरह से आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा जो equipment को import करने वाला अगर कोई country है, तो वो UAE के बाद भारत ही है, और एक बहुत मोटी रकम खर्च किया जाता है इस पे, और अगर हम जितना investment foreign के कमपनियों पे करते हैं, उतना investment अगर हम अपने domestic industries पे करें, तो कहीं न कहीं, ये हमारे लिए आने वाले समय में बहुत फायदेमन सावित हो सकता है, बजट की बात कर लें कि इंडिया किस प्रकार से खर्च करता है, तो इस साल के finance, ये 2020 और 2021 में 3.37 लाग करोड रुपए का बजट का announcement किया गया था, और इसमें से लगभग 1.1 लाग करोड रखियेगा और इसके अलावा एक बात और ध्यान रखियेगा, अलग से 52,000 करोड रुपए इस साल defense sector में और एड किया गया है, तो ये जो बजट है 3.37 करोड वो लगभग 4.something करोड रुपए हो जाएगा, तो domestic industries जो defense sector से जुड़े हुए हैं, अगर उस sector को boost करना है, तो अ अगर हम अपने domestic industries को promote करते हैं, इंपोर्ट ना करके, तो हाँ पर बहुत सारे benefits हो सकते हैं, एक तो defense sector से जुड़े हुए, जितने भी domestic industries हैं, वो boost करेंगी, डियाइडियो की मदद से यहाँ पर जो देश का talent है, वो सामने आ सकेगा, हम दूसरे countries को यहाँ पर export कर सकेंगे, और South Asia reason में हमारा दबदबा बढ़ सकेगा, तो इस तरह से बहुत सारे reason हो सकते हैं, दूसरे देशों पर हम निर्भर नहीं रह पाएंगे, हम अपने आप पे निर्भर हो पाएंगे, तो इसके बहुत सारे फायदे भी हैं, ठीक है, तो चलिए, आज की the current effect show में इतना ही, ल कर दो कर देँ